तो ऐसी कौन सी चीज है जो भारत के सभी क्यूजीन्स को जोड़ती है और उसका जवाब है मिल्क प्रोड़क्स इसमें दही, दूद, घी, मक्खन, कुछ भी हो सकते हैं और ये सब चीज़े हैं जो भारत के सभी क्यूजीन्स को बाहिन करती हैं भारत में मिल्क मतलब गाई का दूद और गाई जो है वो भारत के कल्चर में रची हुए है, बसी हुए है और इसलिए गाई की पूजा भी होती है तो गाई एक अभिन्न हिस्सा हो गई है भारत के कल्चर का मिल्क प्रोडक्स में आप मिल्क गिन सकते हो दहीं गिन सकते हो छास गिन सकते हो बटर गिन सकते हो या फिर चीज भी गिन सकते हो काफी सारी चीज़े बन सकती है तो आए जल्दे से बात शुरू करते हैं टॉप 10 कोसलिएस्ट मिल्क प्रोडक्स की तसवे नंबर पे हमारे पास है तोक्यो का नाकाजवा फूड का एडल्ट मिल्क और ये मिल्क मार्केट में बिखता है साड़े तीन हजार रुपे पर लीटर जी हाँ 3,500 रुपीज पर लीटर इसकी खासियत ये है कि ये दूद हफते में सिर्फ एक ही दिन वो भी सुबे गई में से निकाला जाता है और जब ऐसा होता है तो वो दूद में मेलोटिनिन नाम का तत्व रहता है जिससे स्ट्रेस रिलिविंग प्रोपर्टी इस दूद की बढ़ जाती है नौवे नंबर पे हमारे पास है एक ऐसा मिल्क जो वेस्टन कंट्रीज में मदर के मिल्क के अल्टरनेटिव पे बेबीज को पिला जाता है और उसका रेट है 5000 रुपे पर केजी जी हाँ 5000 रुपे इसका नाम है एप्टमिल प्रो फूचर मिल्क आठवे नंबर पर है हमारे पास ये प्यारासा दिखने वाला गदा जी नहीं गदा नहीं गधिका मिल्क गदीका दूद जो की मार्केट में आज कल साथ से साड़े साथ हजार रुपे पर लिटर के हिसाब से मिलता है इसको मा के दूद के बराबर पोस्टिक गिना जाता है और आजकल सोशियल मीडिया की वज़े से ये फैक्ट फैल रहा है और इसलिए इसकी डिमान भी बढ़ रही है साथ वे नमबर पे है नियोंक के सेरेंडिप्टी रेस्टोरेंट में मिलने वाला ये मिलक्षेक जी हाँ ये ऐसा वैसा मिलक्षेक नहीं है पूरे आठहजार रुपे पर ग्लास वाला मिलक्षेक है अब आप सोचोगे कि 8000 रूपे ले रहे तो इसमें क्या सोना डालते हैं तो हाँ ये इसमें 23 करेट एडिबल सोना डालते हैं और इसका जो गलास है वो स्वारवोस की क्रिस्टल से बना है गलास तो आपको छोड़के जाना पड़ेगा और वो गोल्ड आप खा सकते हैं छटे नमर पर हमारे पास है फ्रांस का आईशर बटर ये जहां पर बनता है उस गाउं का नाम है आईशर और वहीं से ये बटर आ रहा है और दशकों से बनाया जा रहा है और पूरे वल्ड में enjoy किया जा रहा है ये बटर के लिए जो milk है दूद वो आईशर गाउं के आज़-पास के 66 विलेजिस से आता है और उसमें से ही ये बटर बनता है इसकी प्राइस है 8000 रुपे पर किलो जी हाँ 8000 रुपीज पर केजी पांचवे नमबर पर है वाइकी फार्म्स का शेडार चीज जी हाँ ये वो चीज है जो वाइकी फैमिली 1860 से बनाती आ रही है और ये चीज का जो टेस्ट है वो एक टेंगी मतलब खटा और फूल लग जाता है इसकी कीमत है 23,000 जी हाँ 23,000 रुपे पर केजी ये है श्टिल्टन जीज तो इसमें जो आपको डिजाइन्स दिख रही है इसको परफोरेट करके बनाया जाता है और इस चीज को बोलते हैं श्टिल्टन जीज तो छटे नमबर पर है अपने पास टिल्टन जी जीज की एक ऐसी वेराइटी जिसका नाम है गोल्ड श्टिल्टन जीज जिसकी मार्केट में कीमत है 50,000 रुपीज मतलब 50,000 रुपे पर केजी अब इसमें एडिबल गोल्ड डाल रहे हैं तो पैसे तो लेंगे ना कभी ब्रिटेन जाओ तो ये चीज जरूर खाना और साथ में कोहिनूर भी देखते आना तो पेश है तीसरे नंबर की हमारी वेराइटी मूस चीज मूस एक ये प्राणी है जो आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे जो जनरली स्वीडन देश के आसपास में पाया जाता है और कहा जाता है कि मूस चीज जो है वो क्रिश्टर और उ मूस चीज सिर्फ वो लोग ही बनाते हैं और पूरे साल में सिर्फ 300 किलो मूस चीज वो लोग बना पाते हैं जिसकी पर केजी कीमत है 75,000 रुपीज 75,000 रुपे दूसरे नंबर पे वापिस हाज़र है गदे पर ये ऐसे वैसे गदे नहीं है ये सर्बिया में पाये जाने व पाला चीज उसको कहते हैं फुले चीज और इसको बनाने के लिए तकरिबन 25 लिटर दूद की आवशकता होती है और तब जाके बनता है एक किलो पुले चीज ये सर्बिया में ही बनता है और इसकी ओने ने वरेज प्राइस है 80,000 जी हां 80,000 रुपे पर किलो सोचा था कभी ऐसा चीज भी हो सकता है तो पेशे दुनिया का सबसे महंगा, सबसे exclusive, सबसे costliest milk product जो एक चीज है वो है बित्तो स्तोरिको चीज जी हां बित्तो स्तोरिको चीज ये अंदाजन 2 साल, 5 साल, 7 साल नहीं बलकि 10-10, 12-12, 15-15 साल तक एज किया हुआ चीज रहता है पूरी दुनिया में ये चीज बनाने वाले सिर्फ 12 producers हैं जो कि एक valley में इट्ली में रहते हैं जो बित्तो रिवर के पास में स्थित है इसमें गाई और बकरे का दूद यूज होता है और ये सब गाई और बकरो को कुछ भी unnatural खिलाना मना रहता है ताकि सदियों से इसका जो प्रोड्यूज होता है और जो वील सबसे महंगा विकाता वो था पांच लाक रुपे का जी हां फाइव लेक्स का एक चीज का वील ये वील 15 साल एज किया हुआ था और ये ही चीज इसको बना दी है most expensive milk product पेश है हमारा आज का question of the day ऐसी कौन सी चीज है जो खाने में डालो तो टेस्ट बड़ा उभार देती है पर ना डालो तो आपको लगता है कि ये मज़ा नहीं आया और को salt नहीं है अगर आपको पता है तो comment box में लिखना ना भूले ऐसे है वीडियोज को देखने के लिए हमारी चनल को subscribe करे वीडियोज को like करे और share करना ना भूले और हाँ घंटे का बतन भी जरूर दबादे ताकि हम और आप connected रहें